घर को बनाना है बहुत ही खास तो जाइए इस मॉडल के साथ। यहाँ दोस्तों घर ऐसा बनाइए कि घर को देखने के बाद, घर में बैठने के बाद थोड़ा अच्छा फील हो और इसके साथ साथ जो भी देखे आपके घर की तारीफ करे। जैसा कि इस घर को आप देख सकते हैं कि घर दिखने में एकदम झक्कास दिख रहा है और यदि आप इस घर को बना लेते हैं तो समझ लीजिए आपका जो घर है एकदम हवेली टाइप का दिखेगा। तो चलिए आज की वीडियो में हम आपसे पूरी डिटेल शेयर करेंगे कि इस घर को किस तरीके से बनाना है और इसके साथ साथ इस घर की प्लानिंग क्या होगी। तो सबसे पहले आप इस घर को सामने से देख लीजिए। सामने से ये घर दिखने में कुछ इस तरीके से बहुत ही ज़बरदस्त दिखेगा। तो इसको आप अपने मिस्त्री या फिर इंजीनियर जिससे बनवा रहे हैं उसको दिखाइए। बहुत ही सिंपल डिज़ाइन है और ज़बरदस्त डिज़ाइन है। तो सेम टू सेम यही मॉडल आपका मिस्त्री, आपका ठेकेदार और आपका इंजीनियर जिससे भी आप बनवा रहे हैं वो सेम टू सेम यही मॉडल बनाकर दे देगा। अब चलिए हम आपको दिखाते हैं कि भाई इसकी प्लानिंग कैसे रखनी है, यानी कि कौन सा रूम कहाँ पर रखना है और इसके साथ साथ रूम का साइज़ क्या होगा और रूम की लोकेशन क्या होगी, सभी कुछ इन्फॉर्मेशन हम आपसे शेयर करते हैं। तो चलिए हम आपको लैपटॉप की स्क्रीन पर लिए चलते हैं।
तो दोस्तों घर का यह डिज़ाइन बनाने के लिए आप देख सकते हैं कि घर के मेन पार्ट पर यानी कि एकदम फ्रंट पे आपको एक बरामदा रखना होगा। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमने घर के मध्य में एक बरामदा रखा हुआ है। यदि हम इसके साइज़ की बात करें तो 17 फीट 5 इंच यानी कि 17 फीट 5 इंच यहाँ से लेकर यहाँ तक की डिस्टेंस है और 13 फीट 3 इंच यहाँ से लेकर यहाँ तक की डिस्टेंस है। तो इसी साइज़ का आपको ये बरामदा बना लेना है। बरामदे के बाद आप देख सकते हैं कि बरामदे से सटा हुआ एक रूम इधर है, दूसरा रूम इधर है। तो यदि हम इस रूम के साइज़ की बात करें तो आप देख सकते हैं कि इस रूम का जो साइज़ है वो 11 फीट बाई 14 फीट है। 11 फीट यहाँ से लेकर यहाँ तक की डिस्टेंस और 14 फीट यहाँ से लेकर यहाँ तक की डिस्टेंस। नेक्स्ट आप देख सकते हैं कि इसी बरामदे से सटा हुआ घर का दूसरा बेडरूम है, जो कि प्लान में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दिया गया है। ये बरामदा है, ये बरामदे से सटा हुआ दूसरा बेडरूम और ये पहला बेडरूम है। तो इस दूसरे बेडरूम के यदि हम साइज़ की बात करें तो आप देख सकते हैं कि 11 फीट बाई 14 फीट है। 11 फीट यहाँ से लेकर यहाँ तक की डिस्टेंस और 14 फीट यहाँ से लेकर यहाँ तक की डिस्टेंस है। तो फ्रंट हो गया। तो सेम टू सेम यही डिज़ाइन बनाने के लिए इसी तरीके से आपको फ्रंट पर एक बरामदा रखना होगा और बरामदे से सटा हुआ एक रूम यहाँ पर रखना होगा और दूसरा रूम यहाँ पर रखना होगा। और बरामदा जो है इन दोनों रूमों से कम से कम सात से आठ फीट बाहर निकला होगा। और यदि हम यहाँ की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इन दोनों रूमों से बरामदा जो है सात फीट बाहर की तरफ निकला हुआ है, तब जाकर सेम टू सेम यही लुक आएगा। नेक्स्ट यदि हम इससे आगे बढ़ें तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर घर की स्टेयर है यानी कि सीढ़ी है। यदि हम इसके साइज़ की बात करें सिक्स फीट बाई इलेवन फीट है, यानी कि छः फीट यहाँ से लेकर यहाँ तक की डिस्टेंस और ग्यारह फीट यहाँ से लेकर यहाँ तक की डिस्टेंस। और स्टेयर्स के बिल्कुल सामने यानी कि सीढ़ी के बिल्कुल सामने आप देख सकते हैं कि घर का पूजा रूम है। यदि हम पूजा रूम के साइज़ की बात करें तो यहाँ से लेकर यहाँ तक की डिस्टेंस फाइव फीट है और यहाँ से लेकर यहाँ तक की डिस्टेंस टोटल ग्यारह फीट है। और यदि हम आगे बढ़ें तो आप देख सकते हैं कि बीच में काफ़ी स्पेस दिया गया है जिससे बरामदे में किसी भी तरीके की घुटन महसूस ना हो। और खाली स्पेस के बाद आप देख सकते हैं कि घर का किचन यहाँ पर दिया गया है। इसका size eight feet by seven feet है।
जो कि यहाँ से लेकर यहाँ तक की डिस्टेंस है और इसकी जो टोटल लंबाई है वो 10 फीट है। यहाँ यहाँ से लेकर यहाँ तक 10 फीट है। और किचन के बिल्कुल सामने आप देख सकते हैं कि dining hall है। यदि हम इसके साइज़ की बात करें तो 8 फीट 7 इंच यानी कि 8 फीट 7 इंच यहाँ से लेकर यहाँ तक की डिस्टेंस है और 9 फीट 10 इंच यहाँ से लेकर यहाँ तक की डिस्टेंस है, जो कि डाइनिंग रूम के लिए एक पर्याप्त जगह मानी जाती है। नेक्स्ट किचन से सटा हुआ आप देख सकते हैं कि घर का एक बेडरूम दिया गया है। यदि हम इसके साइज़ की बात करें तो 11 फीट यहाँ से लेकर यहाँ तक की डिस्टेंस, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो डिस्टेंस है वो 14 फीट है। इसी तरीके से यदि हम इस रूम के साइज़ की बात करें तो ये आपका store room है और store room का जो साइज़ है वो 9 फीट 3 इंच यहाँ से लेकर यहाँ तक की डिस्टेंस है और यहाँ से लेकर यहाँ तक टोटल डिस्टेंस जो है वो 14 फीट है। और इसी से सटा हुआ घर का आप देख सकते हैं कि बाथरूम है। यदि हम इसके साइज़ की बात करें तो 4 फीट बाई 10 फीट है, जो कि लैट्रिन बाथरूम दोनों कंबाइंड होगा। 4 फीट यहाँ से लेकर यहाँ तक की डिस्टेंस और 10 फीट यहाँ से लेकर यहाँ तक की डिस्टेंस। और इसके साथ साथ रूम में जो कॉलम होंगे उनकी पूरी डिटेल आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दी गई है। ये जो बॉक्स आप देख रहे हैं कॉर्नर कॉर्नर पर, ये घर के कॉलम है। तो पूरी डिटेल आप देख लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट वगैरह ले लीजिए। और यदि आपको घर का नक्शा इसी तरीके से बनवाना है तो आप इस नंबर पर हमें कॉल कर सकते हैं, ठीक है। हमारी टीम से आपकी बात हो जाएगी, आपका मिनिमम प्राइस पर इस तरीके से घर का नक्शा हो जाएगा, ठीक है। तो अभी के लिए बस इतना ही। अपना ख्याल रखिए और अपने मम्मी पापा का अपने से भी ज़्यादा ख्याल रखिए। इसी भाव के साथ आप सभी से विदा लेते हैं, धन्यवाद। एक चीज़ भाई भूल गए, आप देख लीजिएगा कि यहाँ पर जो रूम का साइज़ है, यहाँ पर जो प्लॉट का साइज़ है वो 14 फीट यानी कि 41 फीट 6 इंच यहाँ से लेकर यहाँ तक की डिस्टेंस है। बाकी 7 फीट ये बाहर की तरफ बरामदा निकला हुआ है, इसको आप जोड़ लीजिएगा। नेक्स्ट आप देख सकते हैं कि इसकी जो टोटल चौड़ाई है वो 35 फीट 6 इंच है।